भाजपा से पूर्व विधायक रहे, बरही से विधायक रहे उमाशंकर अकेला अब कांग्रेस के खाते में हैं और इस समय कांग्रेस पार्टी के कार्यक्रम में आए हैं। ये बताइए कि कांग्रेस से आपको टिकट मिला, कांग्रेस से क्या उम्मीदें हैं बरही में? और कांग्रेस अब सीधा एक तरफ मनोज यादव चले गए तो दूसरी तरफ आप यहाँ आ गए।
भाई वहाँ तो दो धुरी काम कर रहा है बरही विधानसभा में। वो चले गए मेरे घर में तो मैं चलाया, इधर ही आ गया। लड़ाई तो आमने सामने होगी। और वो बीस बरस विधायक रहने के बाद और दस छः बार कांग्रेस पार्टी ने उनको टिकट दिया विधानसभा में, एक बार कोडरमा में लोकसभा का चुनाव लड़ाया, एक बार चतरा में चुनाव लड़ाने का काम किया। जो आदमी तीस वर्षों तक वो पार्टी ने उसको सेवा किया है और उसको चुनाव लड़ा के विधायक बनाया है, वो जब वो कांग्रेस पार्टी का नहीं होता है तो बड़ी विधानसभा की जनता के क्या हो सकता है।
लेकिन आप भी तो किसी पार्टी के नहीं हुए, तो कई पार्टियों से आपने चुनाव लड़ा है।
पार्टी, मैं पार्टी हमेशा लड़ा हूँ निर्दलीय।
नहीं, आप समाजवादी पार्टी से भी लड़े हैं,
एक समाजवादी पार्टी के झारखंड में क्या अस्तित्व है? ये तो मेरा वोट था, आप जानते हैं कई गो लाता है पचास हजार वोट, वो तो मेरा वोट था। समाजवादी पार्टी एक बैनर था, पचास हजार वोट लाया। उसके बाद कांग्रेस बीजेपी में हमको पार्टी ने ज्वाइन कराया, साठ हजार वोट ला के मैंने चुनाव जीत गया। और मैंने आज बीजेपी से हटा नहीं है, वो हमारा हमसे मुंह मोड़ लिया। तो हमने कहा कि हमसे मुंह मोड़ लिया तो आपकी सरकार या झारखंड में नहीं बनने जा रही है, यहाँ यूपीए की सरकार बनेगी।
लेकिन क्या ये, आपके केवल पार्टी बदलने के बाद क्या बीजेपी की संभावनाएँ समाप्त हो गई पूरे राज्य में?
पूरे राज्य में निश्चित तौर पे हमारे पास सब जगह बदलाव आ रहा है। ये तो अच्छे अच्छे कैंडिडेट को टिकट देने के लिए होल्ड कर देते हैं। नेताओं पर अत्याचार हो रहा है रघुवर दास जी के द्वारा, कार्यकर्ता तो दूर है, पूरे झारखंड के कार्यकर्ताओं पर ही इनका अत्याचार हुआ है।
लेकिन इतना क- कुछ कैसे आप लोग नेता बोल पाते हैं? कल तक उसी नेता की प्रशंसा करते हैं, दूसरे दिन उसी नेता की बुराई करते हैं, इतना कैसे कुछ कर पाते हैं आप लोग?
मैंने प्रशंसा किया रघुवर जी के, आपने सुना कभी का? आपने तो कभी नहीं सुना। हम रघुवर जी को कहाँ प्रशंसा किया? हम भारतीय जनता पार्टी में तो भारतीय जनता पार्टी की प्रशंसा किया। अब भारतीय जनता पार्टी ने हमको त्याग कर दिया तो उसको हम क्या करेंगे? हमको गोदी में बैठा के रखेंगे? हमने कभी रघुवर दास जी की प्रशंसा नहीं किया।
लेकिन आप कहे थे कि भाजपा का कार्यकर्ता रहूँगा, कार्यकर्ता के नाते चुनाव में साथ दूँगा।
कहना है कि हमको भारतीय जनता पार्टी ने दूध के मक्खी तरह से उखाड़ के फेंक दिया भैया, तो मैं क्या करूं? उनको गोद में लेके बैठा रहा हूं।
अब हमारी उम्र है कि पचास बरस राजनीति करता रहूँगा, दस बरस राजनीति करनी है मुझे। और वहाँ के जनता के डिमांड के द्वारा मैं कांग्रेस पार्टी में शामिल हुआ हूँ और परचम लहरेगा मेरा।
नहीं तो एक बड़ा सवाल ये खड़ा होता है कि जनता आखिर क्या करे? आप नेता इधर से उधर हो जाते हैं, लेकिन जनता तो वहीं बेचारे किस पर भरोसा करे? आप भी हो सकता है कल जीत कर अगर फिर बीजेपी में आ जाएं या कहीं और चले जाएं, तो ऐसे में कैसे विश्वास करे जनता?
वहाँ के कल्चर अलग है, वहाँ का कल्चर अलग है, वहाँ आमने सामने दो व्यक्ति की लड़ाई है। यदि जो हम आए तो एक भी कार्यकर्ता मेरा वहाँ नहीं गया है और उसके भी कार्यकर्ता हमारे पास नहीं आएंगे, लेकिन अल्पसंख्यक हंड्रेड परसेंट मेरे साथ आ गए।
मतलब जिस अल्पसंख्यक को आप लगातार वहां पर गाली देते रहे, आलोचना करते रहे भाजपा के नाते, और ऐसी स्थिति में अल्पसंख्यक आपको वोट करेगा, ये विश्वास है?
मैं बता रहा हूँ दस हजार वोट हमारा बीजेपी में थे तो हमको अल्पसंख्यक वोट देता था और हमने 40 वर्षों तक लगातार अल्पसंख्यकों को अनादर नहीं किया, उसका सम्मान किया हूँ, उसको मदद किया हूँ, ये मेरी पृष्ठभूमि रही है।
नहीं, ये कहा जाता है कि भाजपा अल्पसंख्यकों
भाजपा छोड़िए नहीं, अकेला यादव इस प्रकार से नहीं करता है, सोशल हम करते हैं। हाँ।
ये थे उमाशंकर अकेला जो बता रहे थे कि बरही विधानसभा क्षेत्र में अब कांग्रेस के सहारे वो चुनाव लड़ेंगे और अल्पसंख्यक मतों के सहारे उनका चुनाव होगा। अब ऐसे में अल्पसंख्यक इनकी बातों पर कैसे भरोसा करे, ये बरही की जनता ही समझेगी। सहयोगी संजय के साथ अशोक कुमार, MUKHAR SAMVAD, रांची।